Hello students, welcome to my channel, it's school time. So कैसे हैं आप सब? ज़रूर अच्छी तरह से ही चल रहा है आप सबका स्टडी। तो चलिए देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज का वीडियो। और आज का जो वीडियो है ये हम लोग का Ratio And Proportion के ऊपर न्यू सीरीज स्टार्ट हो रहा है आप सबके लिए। ये पार्ट वन है, तो आप लोग आशा करते हो अच्छी तरह से इस वीडियो को भी देखेंगे एंड हर एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से समझने की कोशिश भी कीजिए, ठीक है। और आप लोग तो जानते हैं हर एक क्वेश्चन जो मैं लेता हूँ वो based on assam govt exam pattern के ऊपर ही होता है। तो हर एक क्वेश्चन किसी न किसी एग्जाम में आया है, तो आप लोग अच्छी तरह से हर एक वीडियो को देखने की एंड समझने की कोशिश कीजिए, ठीक है। तो देखिए नंबर वन क्वेश्चन में क्या है हम लोग के लिए। देखिए if 0.75 is to x equals to five is to eight then what is the value of x। देखिए यहाँ पे क्या बोला है, हम लोग ने क्या लिखा, सिंस लिख दिया 0.75 is to x equals to five point eight है, तो एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो हम लोग ने इस तरह से यहाँ पे पुट डाउन कर लिया जो हम लोग को क्वेश्चन में दिया है। तो अभी इसको देखिए, इस टू का मतलब क्या होता है, डिवाइड होता है ना। अगर डिवाइड हुआ तो ये ऊपर में है और ये नीचे में लिख दीजिए, और इसको बोलते हैं जो फोर डॉट होता है ना उसको बोलते हैं हम लोग इक्वल, तो इसको इक्वल में लिख दीजिए एंड फाइव बाई एट यहाँ पर भी ऑपोजिट यहाँ पे डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो अभी देखिए क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए इसको, यहाँ से ये और इसको इधर से ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, तो फाइव से एक्स मल्टीपल होगा, क्या होगा five x, and point seventy five से एट मल्टीपल होगा, तो इसको मत कीजिए, यहाँ पे आप लोग रख दीजिए, उसके बाद कैंसिल करने में आसानी होगा, ठीक है। तो अभी इसको लिखने के बाद देखिए फाइव को अपोजिट में डिवाइड में ला दीजिए, कैंसिल कर दीजिए, पॉइंट सेवेंटी फाइव, पॉइंट फिफ्टीन हो जाएगा। तो अभी पॉइंट फिफ्टीन को एट से मल्टीपल कीजिए, देखिए क्या होगा वन पॉइंट टू, यानी वन पॉइंट टू नहीं था एक्चुअली वन ट्वेंटी होता है, बट यहाँ पे टू, यहाँ पे टू यूनिट के बाद क्या होगा पॉइंट होगा ना, तो पॉइंट लिखने से क्या होगा वन पॉइंट टू होता है और जीरो हम लोग लिख भी सकते हैं, नहीं लिखने से भी होगा, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर वन पॉइंट टू, ठीक है। तो आशा करता हूँ एक नंबर क्वेश्चन आप लोग को समझ में जरूर आया होगा, ठीक है। तो अब ये नंबर टू में देखिए, नंबर टू में क्या है देखिए, हाँ ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होता है, हर एक एग्जाम में आता है ये सब क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए what is the fourth proportion of this equation of this number seven eight and fourteen, ठीक है। तभी इस तीनों में से फोर्थ नंबर इक्वेशन व फोर्थ नंबर जो हम लोग का Proportion होगा वो क्या होगा यहाँ पे फाइंड करने के लिए बोला है, ठीक है। तो हम लोग ने देखिए यहाँ पे पकड़ लिया फोर्थ Proportion का मतलब एक्स, हम लोग ने यहाँ पे पकड़ लिया। तभी Proportion यहाँ पे मेक कीजिए seven is to eight equals to fourteen is to x होगा, क्योंकि ये चार नंबर का है ना, तो ये लास्ट में हम लोग एक्स लिखने से ही हो जाएगा, ठीक है। तभी सिंपली इसको डिवाइड में कन्वर्ट कर दीजिए, seven by eight equals to fourteen by x, cross multiply कीजिए, सेवन से एक्स मल्टीपल होगा सेवन एक्स और एट से फोर्टीन को मल्टीपल करके कर सकते हैं, या फिर आप ऐसे ही रख के कैंसिल कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी देखिए सेवन को यहाँ से ला दीजिए, सेवन से फोर्टीन होगा टू एंड एट टू जा सिक्सटीन, यानी the fourth proportion is sixteen, ठीक है। तो ये हो गया हम लोग का एट टू जा सिक्सटीन इज सिक्सटीन हो गया हम लोग का फोर्थ Proportion, ठीक है। तो ये था हम लोग का नंबर टू क्वेश्चन। तो अभी आइए नंबर थ्री में, देखिए थ्री में क्या है, देखिए नंबर थ्री में क्या है हम लोग के लिए, हाँ, what is the ratio of twenty paisa and क्या है रुपीज़ थ्री, ठीक है। देखिए क्या बोला यहाँ पे, ratio ऑफ ट्वेंटी पैसा एंड रुपीज़ थ्री का Ratio क्या होगा, तो हम लोग ने इसको फर्स्ट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। देखिए to find the ratio of twenty paisa and rupees three we need to convert rupee into paisa, ठीक है। तो हम लोग का जो देखिए यहाँ पे रुपीज़ दिया है ना, इसको हम लोग पैसा में कन्वर्ट करने के कैसे होगा, देखिए ये therefore rupees three is equal to क्या होगा, थ्री इंटू हंड्रेड पैसा, यानी हम लोग को मालूम है ना वन रुपीज़ इक्वल्स टू क्या होता है, हंड्रेड पैसा होता है ना। तो इसलिए हम लोग क्या लिखेंगे, थ्री से हंड्रेड को गुना कर देंगे तो क्या होगा, पैसा में कन्वर्ट हो जाएगा थ्री हंड्रेड पैसा। तो अब इसको सिंपली Ratio में कन्वर्ट कर दीजिए, ट्वेंटी पैसा इस टू थ्री हंड्रेड पैसा। तो अभी इसको डिवाइड कर दीजिए, ट्वेंटी से थ्री हंड्रेड कैंसिल कर दीजिए, फिफ्टीन टाइम्स होगा, तो वन बाई फिफ्टीन यानी वन इस टू फिफ्टीन हो गया इसका Ratio And Proportion, ठीक है। तो अभी आइए नंबर फोर्टीन में, देखिए नंबर, अ, फोर्टीन नहीं फोर होगा। नंबर फोर में क्या है हम लोग के लिए, देखिए what should be added to eight twenty one thirteen and thirty one so that the sum is in proportion, ठीक है। अभी देखिए इन जो यहाँ पे देखिए जो यहाँ पे नंबर्स दिया ना, इन सब के साथ क्या प्लस करने से हर एक क्वेश्चन एक इक्वल क्या होगा, Proportion में होगा। तो देखिए हम लोग ने क्या पकड़ा, the number to be added is x, ठीक है। हम लोग को जो नंबर ऐड करना है उसको हम लोग ने एक्स पकड़ लिया। तभी इसको हम लोग सिंपली इसको Proportion में कन्वर्ट करेंगे। देखिए अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन क्या होगा, eight plus x is to twenty one plus x equals to thirteen plus S x in, is to thirty one plus x, ठीक है। तो अभी इसको हम लोग ने क्या किया, एक Ratio And Proportion में कन्वर्ट कर दिया। अब इसको डिवाइड में कन्वर्ट कीजिए, देखिए क्या होगा, एट प्लस एक्स ऊपर में चला जाएगा एंड ट्वेंटी वन प्लस एक्स नीचे चला जाएगा। यहाँ पे देखिए क्या है, इक्वल है, इक्वल लिख दीजिए, एंड थर्टीन प्लस एक्स ऊपर में है एंड थर्टी वन प्लस एक्स नीचे चला जाएगा। अभी यहाँ पे सिंपली आप लोग क्रॉस मल्टीप्लाई कीजिए इसको भी सिमिलरली, देखिए eight, eight plus x and thirty one plus x एक साइड में लिख दीजिए और दूसरे साइड में twenty one plus x and thirteen plus x लिख दीजिए अपोजिट साइड में, ठीक है। तो अभी इसको मल्टीपल कीजिए, देखिए एट थर्टी वन जा क्या होगा टू फोर्टी एट। अभी एट से एक्स मल्टीपल कीजिए एट एक्स होगा, थर्टी वन से एक्स मल्टीपल कीजिए thirty one x plus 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 होगा and x x x square हो जाएगा, ठीक है। मल्टीपल करने से ये एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है। तो अभी आइए अपोजिट में, देखिए यहाँ पर भी सेम सिमिलरली मल्टीपल कीजिए, थर्टीन इंटू ट्वेंटी वन होगा टू सेवेंटी थ्री प्लस देखिए thirteen into x thirteen x, अभी एक्स से ट्वेंटी वन कीजिए ट्वेंटी वन एक्स एंड इधर में plus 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 x into x करने से एक्स स्क्वायर होता है, ठीक है। अभी देखिए एक्स स्क्वायर अगर इधर प्लस है अपोजिट में भी प्लस है उसको कैंसिल कर दीजिए, क्योंकि ये अगर इधर आ गया तो माइनस होगा ना, तो प्लस माइनस कैंसिल होते हैं, तो पहले से इसको कैंसिल कर दीजिए। अभी देखिए जो जो एक्स है इसको अपोजिट में यहाँ पे एक्स साथ में रख दीजिए, eight x plus thirty one x यानी थर्टी नाइन एक्स, अपोजिट से आ रहा है देखिए यहाँ पे क्या क्या है thirteen x and twenty one x, plus कीजिए क्या होगा थर्टी फोर एक्स, अपोजिट में प्लस है इधर आने से माइनस हो जाएगा। तो अभी देखिए एंड इधर पे क्या है टू सेवेंटी थ्री यहाँ पे है एंड अपोजिट से आ रहा है टू फोर्टी, ठीक है, ये भी माइनस में आएगा। अभी देखिए दोनों को माइनस कीजिए ट्वेंटी फाइव एंड इधर से फाइव एक्स हो गया, तो एक्स रख दीजिए, फाइव इधर जाके डिवाइड होगा, ट्वेंटी फाइव से फाइव अगर डिवाइड हो गया तो क्या होगा फाइव होगा, ठीक है। तो therefore the required number to be added is five, ठीक है। तो हम लोग फाइव यहाँ पे ऐड करने से पूरा जो हम लोग का क्वेश्चन होता है ये इक्वेशन में चला जाएगा, ठीक है।
तो ये था हम लोग का पहला वीडियो Ratio And Proportion के ऊपर। तो आशा करता हूँ आप सबको अच्छा लगा आज का भी वीडियो। अगर अच्छा लगे तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए एंड अपने फ्रेंड्स के साथ लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिए, ठीक है। तो कैसा लगा इस वीडियो को आप लोग, हम लोग, अ, मेरे कमेंट बॉक्स में आप लोग लिख सकते हैं, वीडियो के नीचे कमेंट में लिख सकते हैं कैसा हुआ वीडियो। अगर अच्छा हुआ तो ज़रूर लाइक कीजिए एंड बुरा हुआ है तो कमेंट में बताइए किस लिए बुरा हुआ है, तो मैं नेक्स्ट वीडियो में इसका इम्प्रूव करने के लिए सोचूंगा, ठीक है। तो thank you for watching and keep in touch.